फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ रियलमी का 10 Pro Plus 5G और दूसरी तरफ OnePlus का Nord 2T 5G। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जाए तो Realme के 10 Pro Plus 5G को पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ OnePlus के Nord 2T 5G को अट्ठाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी अपने लिए थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आज के इस comparison वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका processor काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Realme के 10 Pro Plus 5G में MediaTek का डायमेंसिटी 1080 का processor देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ OnePlus के Nord 2T 5G में MediaTek का डायमेंसिटी 1300 का एक पावरफुल गेमिंग processor देखने को मिल जाता है। वैसे तो ये दोनों स्मार्टफोन अपने अपने प्राइस में काफी बेस्ट processor के साथ आते हैं, पर जब बात आती है कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन खासकर परफॉर्मेंस के मामले में आगे निकल जाता है तो OnePlus के Nord 2T 5G में आप लोगों को थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। लोग भी गेमिंग के लिए नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को इन दोनों स्मार्टफोन का GFX score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। Realme के 10 Pro Plus 5G को जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 3500 के आसपास का निकल के आता है, जबकि OnePlus के Nord 2T 5G को जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 3600 के आसपास का निकल के आता है। तो स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो Realme के 10 Pro Plus 5G में 6.7 इंच की AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले आप लोगों को कर्व देखने को मिल जाती है, जो कि कम से कम प्राइस में आप लोगों को काफी स्टाइलिश डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ OnePlus के Nord 2T 5G में 6.43 इंच की AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में आप लोगों को HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो मेगापिक्सल में तो काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर कैमरे के मामले में काफी ज्यादा बेटर हो जाता है OnePlus का Nord 2T 5G, क्योंकि OnePlus के Nord 2T 5G में बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। और कैमरे में आप लोगों को OIS का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसी वजह से OnePlus का Nord 2T 5G का जो कैमरा है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट बन जाता है सेल्फी। दूसरी तरफ Realme की 10 Pro Plus 5G में भी बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8 प्लस 2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। पर कैमरे में आप लोगों को OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो सेल्फी के मामले में तो क्लियर विनर निकल के आता है OnePlus का Nord 2T 5G, क्योंकि OnePlus के Nord 2T 5G में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के 10 Pro Plus 5G में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो Realme के 10 Pro Plus 5G में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 67 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ OnePlus के Nord 2T 5G में 4500 mAh की एक बैटरी मिल जाती है, 80 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर सिक्योरिटी फीचर की बात करी जाए तो तीस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। OnePlus का Nord 2T 5G का प्राइस थ्री थाउजेंड रुपीज ज़्यादा है, पर आप लोगों को processor थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाता है, कैमरा सेटअप भी OIS वाला देखने को मिल जाता है, ज़्यादा फास्टेस्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 10 Pro Plus 5G का प्राइस थ्री थाउजेंड रुपीज कम है, उस हिसाब से देखा जाए तो Realme का 10 Pro Plus 5G अपनी जगह काफी ज्यादा बेस्ट है और OnePlus का Nord 2T 5G अपनी जगह बेस्ट है। तो अगर आप लोग भी तीस।